शोहरत कब किसके कदम चूमती है कौन जानता है। अक्सर हम अपनी उम्र को देखते हुए प्लानिंग करते हैं, चाहे वो शुरुआत बिजनेस की हो या फिर नौकरी करते हुए सेविंग करने की। लेकिन महज 20 साल की उम्र में एक महिला ने ये साबित कर दिया कि शोहरत उम्र की मोहताज नहीं होती। जी हम बात कर रहे हैं अमेरिका की reality TV star Kylie Jenner की। आज Kylie Jenner 26 साल की हैं और अरबों की मालकिन हैं। कौन कौन से हैं इनके बिजनेस, कितनी है इनकी नेटवर्थ, बताएंगे सब कुछ आपको इस रिपोर्ट में। नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak और मैं हूं श्रेया ठाकुर। Kylie Jenner के लिए खबरों की सुर्खियां बनना कोई नई बात नहीं है। अमेरिका की सेल्फ मेड अरबपति Kylie Jenner के इंस्टाग्राम पर हाल ही में 400 मिलियन फॉलोअर्स हो गए हैं। इसी से आप उनकी पॉपुलैरिटी का अंदाजा लगा सकते हैं। फोर्ब्स के जून 2022 एडिशन के मुताबिक Kylie Jenner की कुल संपत्ति लगभग 600 मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी लगभग 4,950 करोड़ रुपए है। सोशल मीडिया के अलावा वो अपने successful cosmetic brand Kylie cosmetics के लिए भी जानी जाती हैं। उनकी संपत्ति मुख्य रूप से काइली कॉस्मेटिक में उनकी 44% हिस्सेदारी है। कई मिलियन डॉलर के रियल एस्टेट पोर्टफोलियो और सोशल मीडिया एंडोर्समेंट से सौदे से ये प्राप्त हुआ है। हालांकि जेनर को 2014 में बड़ा ब्रेक मिला जब उन्होंने अपना खुद का business venture Kylie cosmetic launch किया। 2014 में 17 साल की कम उम्र में और अपनी मां क्रिस जेनर के साथ Kylie Jenner ने सिड ब्यूटी के साथ साझेदारी में काइली कॉस्मेटिक लॉन्च करके अपना पहला इंडिपेंडेंट बिजनेस शुरू किया। उन्होंने एक के रूप में अपनी आय से, अपने इनकम से $250,000 का निवेश भी किया। कंपनी ने 30 नवंबर 2015 को 3 liquid lipstick Kylie lip kits का एक संग्रह लॉन्च करके शुरुआत की। प्रोडक्ट ग्राहकों के बीच तुरंत सक्सेसफुल हुआ और हर एक शेड लॉन्च के तुरंत बाद ही बिकने लगा, जो कि $29 का था। फरवरी 2016 तक कंपनी को अपनी विनिर्माण क्षमता बढ़ानी पड़ी, मतलब उनको और प्रोडक्ट्स बनाने पड़े। इसके बाद इससे 420 मिलियन डॉलर से ज्यादा का रिटर्न उन लोगों ने कलेक्ट कर लिया। Kylie Jenner की कमाई सोशल मीडिया से भी होती है। वो इंस्टाग्राम और स्नैपचैट पर हर घंटे सेल्फी पोस्ट करती हैं, जिसमें वो काइली कॉस्मेटिक के शेड्स और आने वाले प्रोडक्ट्स की जानकारी भी शेयर करती हैं। इसके अलावा नए प्रोडक्ट्स की लॉन्चिंग की भी जानकारी वो इंस्टाग्राम पर ही साझा करती हैं। उनके फॉलोअर्स ज़्यादातर कम उम्र की लड़कियां और महिलाएं हैं। काइली क्रिस्टेन जेनर का जन्म 10 अगस्त 1997 को लॉस एंजलिस, कैलिफोर्निया में कैटलीन और क्रिस जेनर के घर हुआ था। वो कार्दशियन जेनर परिवार में सबसे छोटी हैं और उनकी एक बड़ी बहन कैंडल और 8 सौतेले भाई बहन हैं। 2012 में उन्होंने सिएरा कैनियन स्कूल में अपनी प्राथमिक शिक्षा पूरी की। उन्होंने जुलाई 2015 में लॉरेंस स्प्रिंग्स स्कूल कैलिफोर्निया से हाई स्कूल डिप्लोमा के साथ ग्रेजुएशन किया।
जब वो ई पर keeping up with the Kardashian में दिखाई देने लगी तो उन्हें शुरुआती मीडिया एक्सपोजर मिला। एक गैर स्क्रिप्टेड पारिवारिक रियलिटी शो के रूप में ये ऑन एयर हुआ था और रविवार को ई की सबसे ज्यादा रेटिंग वाली श्रृंखला में भी ये शो शामिल हो गया, जिसने अपने पहले महीने में 10 लाख से ज्यादा दर्शकों को आकर्षित किया। ये शो 2007 से 2021 तक ऑन एयर हुआ और इसके लास्ट सीजन तक हर एक स्टार को कथित तौर पर हर एपिसोड के लिए लगभग 9 लाख डॉलर पे किया गया। तो आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।